हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Infinix Smart 8 Plus phone में आप लोग Hotspot password को कैसे लगा सकते हो। अगर आपके पास एक Infinix Smart 8 Plus phone है और इस फ़ोन में जो है आपको Hotspot password को लगाना है। अगर आपके Hotspot में जो है कोई भी पासवर्ड नहीं है गाइस, Hotspot जो एकदम ओपन है, तो यहाँ पर अगर आप लोगों का Hotspot password नहीं है गाइस तो आपके सारे दोस्त लोग जो है आपके Hotspot के साथ साथ जो है कनेक्ट कर लेंगे अगर आप लोग Hotspot को ऑन करोगे तो, और आपका जो मोबाइल डाटा है वो ख़त्म हो जाएगा। तो कैसे आप लोग अपने Hotspot में पासवर्ड लगा के रख सकते हो गाइस ताकि कोई जो है आपके Hotspot के साथ कनेक्ट ना कर पाए। तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा गाइस आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Hotspot password को लगाने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा Hotspot settings का, तो इस Hotspot एंड टेथरिंग के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही Hotspot settings का ऑप्शन मिलेगा, Hotspot settings पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही देख सकते हैं यहाँ पर पासवर्ड डालने के लिए कोई भी ऑप्शन नहीं है, तो उसको लाने के लिए आपको सिक्योरिटी पे क्लिक करना होगा। क्लिक करते ही W P A to personal का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही यहाँ पर पासवर्ड का ऑप्शन आ जाएगा, तो आपको पासवर्ड पे क्लिक करना है और यहाँ पर जो भी पासवर्ड आप लोग लगाना चाहते हो गाइस उस पासवर्ड को यहाँ पर डाल दीजिए। डालने के बाद ओके का ऑप्शन होगा, ओके पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर ऊपर की तरफ जो राइट वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके फ़ोन में Hotspot password लग जाएगा। अभी देख सकते हैं अगर आप लोग राइट वाला ऑप्शन पे क्लिक नहीं करोगे तो Hotspot password नहीं लगेगा गाइस, उस पर ज़रूर से क्लिक कीजिएगा। तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने Infinix Smart 8 Plus phone में Hotspot password को लगा सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।